सम्मानीय शिक्षक साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel में हार्दिक स्वागत है। आज हम कक्षा पाँच व आठ के बच्चों का वेरिफिकेशन किस तरह करते हैं, यह वीडियो के माध्यम से प्रैक्टिकली समझेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में किसी भी ब्राउज़र को ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद इसमें R S K M P in इस तरह लिख देंगे और लिखने के बाद सर्च करेंगे तो यह वेबसाइट जो है तो ओपन हो जाएगी और हम यहाँ पर अपना यूनिक आईडी फिलअप कर देंगे। यूनिक आईडी डालने के बाद यहाँ डेट ऑफ़ बर्थ डालेंगे। ऐसे डेट ऑफ़ बर्थ डालने के बाद सीधे यहाँ लॉगिन कर देंगे और इस तरह हम यहाँ पर लॉगिन पेज में पहुँच जाएँगे। और यहाँ पर आप देख रहे हैं, हेलो KESHLAL द्विवेदी प्राथमिक शिक्षक, इसके ऊपर किनारे में तीन लाइन है, इनको जो है तो हम टच करेंगे। टच करने के बाद यहाँ पर इस तरह आ रहा item bank five eight annual exam log out तीन ऑप्शन है। तो फाइव एट एनुअल एग्ज़ाम पर हम क्लिक करेंगे तो इसके नीचे तीन भी तीन ऑप्शन है, student verification, student aid, report. तो हमें स्टूडेंट का वेरिफिकेशन करना है, अगर ऐड भी करना हो तो ऐड में क्लिक करेंगे, लेकिन यहाँ पर अभी वेरिफिकेशन करना है तो वेरिफिकेशन पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही हमारे सामने इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ पे you dice code है और क्लास है, तो क्लास यहाँ पे सेलेक्ट पे हम जो भी क्लास है उसको सेलेक्ट कर लेते हैं, पाँच या आठ। और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ शो में हम क्लिक करेंगे तो इस तरह ये बच्चे की लिस्ट अंग्रेज़ी में जो है तो हमें पूरी दिखाई दे रही है। यहाँ पर दस बच्चे हैं और दो पेज हैं तो आगे के बच्चों की भी लिस्ट अगर देखना है तो दूसरे पेज से ये आगे के बच्चे भी दिखाई दे रहे हैं। इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, इस तरह हम देख रहे हैं कि नाइनटीन बच्चे हैं। तो यहाँ पर हमें इन बच्चों का वेरिफिकेशन करना है। तो यहाँ पर हम चेक कर लें कि बच्चे की कौन कौन सी जानकारी सही या गलत है। तो इसको जब हम यहाँ पर इस तरह इस पेज को इस साइड जो है तो खिसका देंगे तो यहाँ पर वेरीफाई और रिमूव दो ऑप्शन हैं। तो हम इस बच्चे को वेरीफाई करते हैं और यहाँ पर टिक कर दिए। तो यहाँ पर इसका यू समग्र आईडी हम रिकॉर्ड से मिलान कर लेंगे। School name G M S Jeetnagar block Rampur Baghelan district Satna. Student name और ये स्टूडेंट नेम में और ये father's name Dhiru Kol, mother's name Sunita Kol, female category medium और ये सारी जानकारी यहाँ पर है। तो इसमें सारे जानकारी का मिलान कर लेंगे और यहाँ पर सी डब्ल्यू एस एन यहाँ से यस नो नो कर देंगे अगर ये नो है तो। और यहाँ पर मीडियम मीडियम हिंदी सेलेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद पेरेंट्स का मोबाइल है तो मोबाइल जो है तो आप अगर उपलब्ध हो तो डाल देंगे, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। और इसके बाद जो है तो वेरीफाई कर देंगे। वेरीफाई के बाद।
वेरीफाई के बाद इस तरह का ऑप्शन आएगा। मैं वो घोषणा करता हूँ कि मेरे द्वारा विद्यार्थी की सभी उपलब्ध जानकारियों का सत्यापन कर लिया गया है और इसमें कोई त्रुटि नहीं है। और इसके बाद यस वेरीफाइड इट में जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो विद्यार्थी की जानकारी वेरीफाई हो जाएगी। और यहाँ पर एक महत्वपूर्ण जानकारी यह भी है कि हम यहाँ से वेरीफाई किए हुए छात्रों की सूची भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर ये जो एक्सेल और सीएसवी है तो यहाँ से हम एक्सेल शीट में जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड के बाद इसे ओपन करेंगे। ओपन करने पर आप देख रहे हैं कि इस तरह से जो है तो हमें बच्चे की पूरी जानकारी वेरिफिकेशन के पहले भी प्राप्त हो सकती है और बाद में भी, लेकिन इस सूची को डाउनलोड करना वेरिफिकेशन के पहले और बाद में बहुत ज़रूरी है। इसके माध्यम से आप बच्चे की पूरी जानकारी का रिकॉर्ड से मिलान कर सकते हैं। इस तरह इस एक्सेल शीट को हम डाउनलोड कर व्हाट्सएप में भी जो है तो भेज सकते हैं और <clears throat> यह सूची यह हमें हमारे पास प्राप्त हो गई है और इसके माध्यम से हम बच्चे की पूरी जानकारी देखकर और सुधार कर इसे वेरीफाई करें। और अगर वेरीफाई में कुछ गलत भी हो गया है तो भी इस सूची को डाउनलोड करके इसकी हार्ड कॉपी रख लें और इसका सुधार बीआरसी कार्यालय से कराया जा सकता है। इसलिए यह एक बार ही वेरीफाई होगी तो इसको बहुत ही सावधानी पूर्वक सभी शिक्षक जो है भरें। यह बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। इसे अधिक से अधिक सभी शिक्षक साथियों को शेयर करें। धन्यवाद।